Hello friends, welcome back to own channel stock market funda में। अब मेंबर्स यहाँ पे बहुत बहुत बड़ी न्यूज़ है यहाँ पे, जिसकी वजह से डाउ Dow jones जो अमेरिकी बाजार है वो यहाँ पे 600 पॉइंट गिरता हुआ दिखाई दिया है। अगर आप देखोगे यहाँ पे करीब 570 पॉइंट्स यानी कि पौने दो परसेंट और नेस्डेक करीब पौने तीन परसेंट क्रैश होता हुआ दिखाई दिया। यानी कि हमारा जो मार्केट है, निफ्टी जो है, वो मंडे क्रैश कर सकता है, फॉल कर सकता है। तो क्या सर क्यों, क्या यहाँ पे बहुत बड़ी प्रॉब्लम है? तो कि यस, बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। अब दोस्तों मैं थोड़ा समझाना चाहूंगा, I am sure, देखो मैं कभी भी वीडियो बनाने के लिए नहीं बनाता, ठीक है, आपको समझाने के लिए बनाता हूं ताकि रिटेल निवेशक क्या करना चाहिए वो समझाता हूं, मेरे पोर्टफोलियो के अंदर मैं क्या करने वाला हूं वो मैं आपको समझाता हूं, ठीक है, ताकि आप अपना डिसीजन ले पाए। तो मैं बस फोकस करना जो बोले वाला हूं इंपॉर्टेंट हो जाता है। पहला तो सबसे बड़ा important point, sir Dow Jones क्यों फॉल किया? तो कि यहां पे बहुत बड़ी न्यूज़ है। मैंने हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर बोला था कि आज फेड की इंपॉर्टेंट मीटिंग है, ठीक है, वो डिसाइड करेगा यहाँ पे Dow jones का फ्यूचर या निफ्टी का फ्यूचर। तो कि क्या सर क्या होने वाला है? तो कि यहाँ पे जो मीटिंग थी ना फेड की, उसमें बोला ये जा रहा है कि यहाँ पे inflation अभी भी बहुत ज्यादा है, ठीक है, वो लोग inflation को कंट्रोल करने वाले हैं और उसी की वजह से rate hikes, aggressive rate hike, ध्यान से सुनना, एग्रेसिव रेट हाइक करने वाले हैं, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बहुत ज्यादा एग्रेसिव रेट हाइक होने वाला है और उसकी वजह से जो हाउस होल्ड है, बिजनेस है, उनको प्रॉब्लम होती हुई दिखाई दे सकती है, इकोनॉमी स्लो पड़ती हुई दिखाई दे सकती है, जॉब लॉसेस होते हुए दिखाई दे सकते हैं, लेकिन inflation को कंट्रोल करना इंपॉर्टेंट है। तो ये बहुत बड़ा डिसीजन है कि आगे चल के यहाँ पे rate hikes होते हुए दिखाई दे सकते हैं, ठीक है ना। ये बहुत बहुत बड़ा स्टेटमेंट था जिसकी वजह से Dow jones फॉल करता हुआ दिखाई दिया, ठीक है। अब मैं बस अगला क्वेश्चन आ जाता है। देखो मैं आपको क्वेश्चन के हिसाब से समझाऊंगा, ठीक है, ताकि आपके माइंड में कोई सवाल ना रहे, ठीक है ना, कि सर आगे चल के क्या हो सकता है, फलाना क्या हो सकता है और क्या करेंगे। ओके, तो पॉइंट फोकस करना। देखो पहले भी rate hikes हुए थे, I am sure आप सभी को पता है, तो उसी की वजह से Dow jones नीचे कंटिन्यूसली गिर रहा था। तो कि सर अभी ऊपर क्यों गया था, बीच में जो ऊपर गया था अभी कंटिन्यूसली निफ्टी ने रैली की थी अठारह हजार तक, वो क्यों की थी? तो कि माना यह जा रहा था कि अभी rate hikes बहुत हो चुके हैं, inflation कंट्रोल में है और अभी ज्यादा rate hikes होते हुए नहीं दिखाई दे सकते, ठीक है ना। क्योंकि देखो अगर और ज्यादा rate hikes होते हैं, एग्रेसिव rate hikes होते हैं, ठीक है, तो माना यह जा रहा था कि जो इंडिया है या तो जो ग्लोबल मार्केट है, यूएस है, यूके है, वो inflation की जगह recession में आ सकते हैं। recession यानी कि मंदी में, ठीक है ना। आप ये समझो, देखो दो चीज होती है, दोनों अलग अलग है। एक inflation होते हैं, ठीक है, महंगाई, उसको कंट्रोल करने के लिए क्या होता है तो कि rate hikes होते हैं, ठीक है ना, rate hikes होते हैं। लेकिन अगर रेट हाइक करते हैं, ओके, तो प्रॉब्लम क्या आ जाती है, तो कि मंदी आ जाती है, ठीक है। मार्केट में पैसे जो फ्लो होते हैं, मार्केट में जो मनी फ्लो होती है वो कम हो जाती है, ठीक है, मंदी आ जाती है, तो लोगों के पास पैसे कम हो गए, पैसे कम हो गए तो पैसे कम खर्च करेंगे, कम खर्च करेंगे तो inflation नीचे आएगा, ओके, लेकिन उसकी वजह से क्या होगा, rate hikes हो गए तो, तो के मंदी बढ़ती हुई दिखाई देगी, यानी कि बहुत बड़ी मंदी आने वाली है जो पिछले 40 या 50 साल में नहीं आई थी, वो मंदी आती हुई दिखाई दे सकती है। तो ये बहुत बड़ा डर है जिसकी वजह से Dow jones आपको क्रैश होता हुआ दिखाई दिया। बातें समझ में, ठीक है। अब पॉइंट पे आ जाते हैं, तीसरा पॉइंट आ जाता है कि सर ये डेफिनेटली क्या रेट हाइक करने वाले तो कि नहीं, ठीक है। इन लोगों ने ये बोला है कि इनका जो inflation रेट है वो 2% तक की टारगेट करने वाले हैं। तो कि सर अभी कितना है, जहां तक मैंने पता किया है 6% के अप्रोक्सीमेटली है। आप ऐसा तो मुझे कमेंट करके करेक्ट कर सकते हैं, ओके ना। लेकिन अभी माना यह जा रहा है कि 2% करने वाले हैं, ठीक है। अब और एक पॉइंट है कि यहाँ पे ये जो rate hikes होगा वो अभी भी पेंडिंग है। देखो ये कंफर्म नहीं है कि rate hikes होगा, सिर्फ इन लोगों ने बोला है कि वो करने वाले हैं, लेकिन कौन से आधार पर करने वाले हैं, तो कि यहाँ पे कोई डेटा आने वाले हैं, ठीक है, इनकम कोई डेटा आने वाले मार्केट में, वो इनकम के डेटा को चेक करने के बाद वो लोग डिसीजन लेंगे, ठीक है ना, कि भाई अब ग्रोथ कितना होगा वो कुछ डेटा आने वाले हैं। अब कब आएगा वो भी मेरे को पता नहीं है, लेकिन ये डेटा आने वाले, इसके बाद ये लोग rate hikes करते हुए दिखाई दे सकते हैं। बातें समझ में? तो ये ऑल ओवर सिनारियो है जिसकी वजह से Dow jones गिरते हुए दिखाई दिया और एग्जिस्ट निफ्टी आपको सत्रह पांच सौ पे दिखाई दे रहा है। बातें समझ में? ठीक है। होप मेंबर्स हम जो एसएमएफ है आपको प्रॉपर समझाने की कोशिश करें ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, ओके ना। चलिए पॉइंट पे आ जाते हैं, अगला पॉइंट कर लेते हैं कि सर चलो rate hikes होते हैं, अब हमको क्या करना चाहिए, क्या मार्केट से टेम्पररी एक दो महीने के लिए निकल जाए, क्या पैनिक में है, क्या पोर्टफोलियो बेच देना चाहिए। देखो मैंने इसी की वजह से अठारह हजार पे प्रॉफिट बुकिंग की थी, थर्टी फोर्टी परसेंट जो मैंने प्रॉफिट बुकिंग की थी, और मैंने आपको बोला था कि मैं ये पुल बैक में भी अभी ऐड नहीं करूंगा, मैं थोड़ा वेट एंड वॉच करूंगा क्योंकि मुझे लग रहा है ये नल्ला पुल बैक हो सकता है, ठीक है। I am sure आप लोगों को याद होगा, जो हमारे वीडियोस नहीं देखते मेरे भाई, आपको कलीग्स को बोल, बोलना चाहिए, आपकी जो फ्रेंड्स एंड कलीग्स है कि भाई एसएमएफ के वीडियो देखे, क्योंकि वो प्रॉपर समझाने की कोशिश करता है मार्केट के सेंटिमेंट कैसे हैं, कब ऐड करना चाहिए कब ऐड नहीं करना चाहिए। क्लियर? सेकंड पॉइंट हो जाता है, देखो मैंने कुछ स्टॉक सेट किए लेकिन वो ज्यादा आपको फॉल करते हुए नहीं दिखाई देंगे, वो अलग ही ट्रैक पे होते हैं। जैसे कि ये स्टॉक मैंने आज बताया था, ये स्टॉक जो मैंने बताया था, ठीक है, वो एक अलग ट्रैक पे है। मार्केट में inflation या मंदी जितनी भी हो ये स्टॉक चलते रहते हैं, ठीक है। अब तीसरा पॉइंट हो जाता है, सर क्या पोर्टफोलियो आप बेचने वाले हैं? तो कि मैं नहीं बेचूंगा अभी के लिए, जो ओल्ड पोर्टफोलियो है वो अभी के लिए नहीं बेचूंगा, ठीक है, क्योंकि मेरे पास जो स्टॉक्स है और जो स्टॉक्स मैंने आपको सजेस्ट किए थे वो स्टॉक ऑलरेडी बॉटम आउट है, ठीक है, जैसे कि नौकरी हो गया, इंडिया मार्ट हो गया या जुबिलेंट फूड हो गया, वैसे स्टॉक ऑलरेडी बॉटम आउट है, तो ज्यादा पैनिक करने की जरूरत नहीं है। जो पैनिक करने की जरूरत है वो टॉप वाले स्टॉक है, जैसे कि टाटा एलेक्सी हो गया, ठीक है, टॉप पे चल रहा है, फिर टाटा स्टील जैसे स्टॉक हो गए, उसमें ज्यादा प्रॉब्लम आ सकती है, स्टील सेक्टर में प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक है ना। फिर Bajaj Finance, बजाज फिनसर्व जो स्टॉक अभी हायर लेवल पे है, मैंने आपको पहले ही ना बोला था कि इसको टॉप पे नहीं लेना चाहिए, नीचे आता है हम लोग ले सकते हैं, लेकिन जो टॉप पे आ चुके हैं उसको नहीं लेना चाहिए। फिर जो होटल सेक्टर है, ठीक है, ध्यान से फोकस करना जो बोलने वाला हूं, ओके ना। देखो अगर मंदी आती है, मार्केट में मंदी आती है, तो होटल सेक्टर में भी प्रॉफिट बुकिंग हो सकती है, हो सकती है ना। होटल सेक्टर में मंदी आएगी तो भाई प्रॉब्लम कहां पे आएगी, ट्रैवल एंड टूरिज्म में आएगी, समझ में आ रहा है ना? तो कुछ स्टॉक्स हो सकते हैं जहाँ पे प्रॉब्लम आ सकती है, जो सेक्टर में प्रॉब्लम आ सकती है वो सेक्टर को आपको दूर रखना चाहिए। बातें समझ में? तो ऑल इन ऑल ये प्रॉब्लम हो सकती है। क्लियर? तो मैं यहाँ पे पोर्टफोलियो अभी के लिए नहीं बेचूँगा, थोड़ा वेट एंड वॉच करूँगा। जो हाफ पोर्टफोलियो है वो वेट एंड वॉच करूँगा और ऐसा हो तो नीचे के लेवल से एवरेज करूँगा, लेकिन अभी वेट एंड वॉच। ठीक है, पांचवा पॉइंट हो जाता है। अब देखो ये तो मार्केट में नेगेटिव न्यूज है, ठीक है, लेकिन अगर कोई पर्टिकुलर स्टॉक में और नेगेटिव न्यूज आ गई तो क्या होगा? तो, तो स्टॉक मंडे को डेफिनेटली क्रैश होगा, यानी कि inflation के डेटा के साथ साथ, ठीक है ना, अगर स्टॉक भी न्यूज में, स्टॉक की भी न्यूज बेकार आती है, ठीक है, बैड आती है, वो भी फॉल करेगा। तो कि सर किसकी बैड न्यूज आई है? तो कि यहाँ पे है I R C T C. I R C T C में यहाँ पे बोला ये गया है कि इन लोगों ने जो टेंडर निकाला था, I am sure आप लोगों को पता होगा कि जो डेटा है, ठीक है, वो मोनेटाइज करने वाले थे, इसकी वजह से टेंडर निकाला था, ठीक है भाई, वो डेटा बेचना चाहते हैं आईआरसीटीसी, जिसकी वजह से आईआरसीटीसी रॉकेट बना था। अब देखो ये टेंडर को विड्रॉ कर लिया है। IRCTC withdraw tender for consultant to monetize passenger freight consumer data, ये टेंडर को विड्रॉ कर लिया है, यानी कि वो मोनेटाइज करने वाले नहीं है, ठीक है ना। तो ये मैनिपुलेटेड न्यूज थी जो मार्केट में इंसर्ट की गई थी आईआरसीटीसी को भगाने के लिए, और आईआरसीटीसी भाग गया, अभी न्यूज विड्रॉ कर ली है, स्टॉक अभी क्रैश हो सकता है, ठीक है। तो देखो ये न्यूज कब आई है, तो कि 26 अगस्त को रात के 8 बजे। आज कौन सी है? 26 अगस्त, ठीक है। तो डेफिनेटली फोकस करना भाई, कुछ स्टॉक्स हो सकते हैं जिसमें बड़ी प्रॉफिट बुकिंग हो सकती है। तो अगर कोई टॉप पे है स्टॉक आपके पास, ठीक है, अगर कोई एबीसी फलाना स्टॉक है, Bajaj Finance जैसा स्टॉक या निफ्टी के स्टॉक्स, उसमें प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। जैसे कि एशियन पेंट्स हो गया वो टॉप पे है, टाइटन हो गया वो टॉप पे है, तो कुछ स्टॉक्स में आप प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। बाकी मेरे लिए मार्केट में न्यूज सेंटीमेंट नेगेटिव आना स्टार्ट हो चुके हैं, और अगर आप यहाँ पे फोकस करने जाए, ठीक है दोस्तों, थोड़ा देखो मैं इंपॉर्टेंट चीजें बताना चाहूंगा, मैं कभी भी बकवास नहीं करता, पॉइंट फोकस करना। ये जो Dow jones है ना, अमरीकी बाजार, ये जो मंदी का पैटर्न था ना, यानी कि आप बोल सकते हैं कि ये recession का पैटर्न, ठीक है, फॉलिंग वेज पैटर्न, ये फॉलिंग वेज पैटर्न को इसने ब्रेकआउट किया था, लेकिन अभी ये वापस ब्रेक डाउन कर रहा है, देख सकते हैं आप ये, ठीक है। यहाँ पे जो एक ट्रेंड था उसके अंदर वापस ये आ रहा है, ये फॉलिंग वेज पैटर्न का ब्रेकडाउन कर रहा है। बातें क्लियर? तो ऑल इन ऑल मार्केट में नेगेटिव न्यूज आना स्टार्ट हो चुकी है। डन। तो होप मैं बस आज का वीडियो आपको समझ में आएगा। फिर कोई क्वेरी रह जाती है कमेंट जरूर कीजिएगा, मैं आपको आंसर देने की जरूर कोशिश करूंगा। और जिन लोगों ने प्रॉफिट बुक किया है, प्रॉफिट किया है दीपक फर्टिलाइजर जैसे स्टॉक में प्रॉफिट बुक करके एग्जिट कर लेना, थोड़ा पैसे साथ में रखना। देखो मुझे प्रॉब्लम नहीं है, मैं सिर्फ आपको बचाना चाहता हूं, तो पैसे थोड़े रखना ताकि नीचे मार्केट आए तो आप एवरेज कर सके। ओके, तो एक साथ लार्ज क्वांटिटी कोई भी स्टॉक में मत लेना।
क्लियर? ठीक है, और अगर टेलीग्राम में नहीं है जाके जुड़िएगा, सर्च करना है my stock market funda Telegram channel के अंदर, और व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करना है, छोटी सी पेड मेंबरशिप है, या वो ले सकते हैं, या आप हमारे लिंक से Demat अकाउंट ओपन कर सकते हैं। Angel broking free demat account provide करता है जीरोधा, यहाँ पे वन ऑफ द बेस्ट है शेयर मार्केट में, मैं खुद यूज करता हूँ। ठीक है, PAYTM MONEY पंद्रह रुपए इंट्राडे डिलीवरी के चार्ज करते हैं, तो किसी भी एक में जाके Demat अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और अगर वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना, नोटिफिकेशन को जरूर हिट कर देना। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।